Hi guys, welcome to my channel, my name is Priyad Oogra and I'm back again with another video. आज़के इस वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक अपॉचनिटी जो कि Zomato India की तरफ से निकल कर आ रही है अगर आप Zomato के साथ काम करना चाहते हैं. So, उनकी तरफ से थोड़े थोड़े टाइम में इंटर्शिप अपॉचनिटी जाती हैं सबी स्टूडेंस के लिए एक डुमेन में नहीं, मल्टिपल डुमेन में इंटर्शिप प्रोवाइड की जा रही है, टोटल त्री मन्स तक आप इनके साथ काम कर सकते हैं, यहाँ पे फ विडियो शुरू करने से पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट और आपसे करना चाहूंगी, अगर आप फॉर्स ताइम मेरे चानल पर विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने इस चानल को सब्स्क्राइब नहीं किया है, और अगर वीडियो पसंद आती है, तो इसे लाइक औ आप काम करता है, तो मेक शूर उससे आप कॉंटाक्ट जरूर करें और उनको कॉंटाक्ट करने के बाद ही आप अप्लिकेशन फिल आउट करें, इम्पलाई का रेफरल कोड होना बहुत इंपोर्टेंट है, अगर आप आप साथ अप्लाई करते हैं इंटर्नशिप के लिए आपको बहुत सारे बेनिफिट्स यहाँ पर मिल सकते हैं, आप देख सकता है, परेंटल लिव पॉलसी आपके पास यहाँ पर दी गई है, no probation and notice period, कोई notice period नहीं है, कोई probation period नहीं है, डारेकली जॉब में आपको यहाँ पर पुएंट किया जाता है, medical coverage आपको प्रोवाइड क अगर आप apply करना चाहते हैं, लिंक आपको नीचे description पर मिल जाएगा, वहाँ पर हर एक छोटी से छोटी details mentioned होगी, यहाँ पर आप देख सकते है Zomato की internship का, जो sales department के लिए apply करना चाहते हैं, अगर आप sales team में इनके साथ काम करना चाहते हैं, आपके लिए यह link रहेगा, यहाँ पर मागा गया है आपसे एक good communication skill, and you should have a good communication skill, ताकि आप उनके sales team के साथ काम कर सकें, sales team का mainly यही focus होता है, कि जादा से जादा लोगों को Zomato के साथ जोड़ना, आपका यही काम रहेगा यहाँ पर, आपको घर बैटके ही लोगों को target करना होगा, जो भी आपके targeted audience होगी, उनके साथ आपको engage करना होगा, इसके साथ साथ आपको Google spreadsheet का भी काफी अच्छा knowledge होना चाहिए, अगर आपको different languages आती है, तो आपको यह added advantage इनके लिए हो सकता है, तो यह आप देख सकते हैं, आप से कुछ जादा चीज़ें नहीं मागी जा रही है, just you have to engage with people, वो भी घर बैटके, आपके पास एक personal laptop होना चाहिए, और एक stable wifi connection, बस इसी के साथ आपका काम हो जाएगा यहाँ पर, duration की बात की जाए, तो 3 months की आपकी यहाँ भी duration रह सकती है, stipend आपको 15,000 पर मंथ यहाँ पर प्रोवाइड किया जाने वाला है, तो यह है, अगर आप sales team के साथ काम करना चाहते हैं, तो इतनी सी ही skills आप से मागे जा रहे हैं, कुछ जादा skills नहीं हैं, जस्ट आपको एक अच्छी communication skills और लोगों के साथ किस तरह से engage करना है, वो आपको पता होना चाहिए, अगर आप apply करना चाहते हैं, details नीचे mention की गई है, email id, full name, कौनसी particular city के लिए आप internship के लिए apply करना चाहते हैं, क्या in city के अलावा आप कहीं बाहर based हैं, तो वो आप यहाँ पर बता सकते हैं, email id आपको देनी है, contact number, year of graduation, एक आपको cv link यहाँ पर mention करना होगा, एक और चीज में आपको बता देती हूँ, जमाटो की इंटर्शप के लिए आप जब भी apply करते हैं, आपको एक video share करनी होती है, you can talk about the topic on your liking, किसी भी topic पर जिस पर आपको आपके photo है, आप उसके बारे में बोल सकते हैं, एक minute की video आपको जो है वो बनानी है, उसको आपको Google Drive पर अप्लोड करना है, और Google Drive का link आपको यहाँ पर जो है last option पर देना है, इस चीज का ध्यान रखिएगा, video link अच्छे से video बना के, because 80% अगर मैं बात करूँ, 80% आपकी यहाँ पर hiring, video link के उपर ही based होगी, so make sure आप एक अच्छी सी video यहाँ पर बना के, submit करें, so यह है आपकी sales team की requirement, अब चलते हैं second internship की तरफ, जो की है आपके लिए central ads team, के अंदर, की तरफ से central ads team के अंदर, भी hiring चल रही है, इसके अंदर उन candidates को hire किया जा रहा है, जिनको थोड़ा बहुत, एक तो अच्छी communication skills है, साथ साथ में जिनको ads के बारे में knowledge है, किस तरह से ads place करते हैं, तर की highlights की बात की जाए, so इसके अंदर, तीन मन्स की internship रहेगी, और आपको काम करना होगा office के अंदर, work from office रहेगा, जो की है आपका गुडगाओं में, आपकी job जो है, वो totally based होगी data के उपर, जो भी guzumato की नही policies आती है, कुछ भी नही offers आते हैं, अपने clients को उसके साथ engage रखना, clients के साथ, time to time एक engagement बना के रखना, आपका ही काम होगा, इसके साथ साथ आपको एक excellent communication skills आनी चाहिए, और साथ साथ में आपको Excel और Google Sheets की भी अच्छी खासी knowledge होनी चाहिए, stipend की बात करें, तो यहाँ पे आपके पास 15,000 का stipend offer किया जा रहा है, तो Central Ad Teams के अंदर आप काम कर सकते हैं Zomato के साथ, यहाँ पे email id, आपका नाम, contact number, current city college, आप graduation कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं वो बता सकते हैं, क्या आप work from office करने में comfortable हैं वो बता सकते हैं आप, उसके बाद CV link and video link आपको at the end यहाँ पे mention करना होगा, यह है second opportunity जो की हमारे पास आ रही है, Central Ad Teams के अंदर Zomato के साथ, अब चलते हैं last of final internship के दरफ जो की है copywriting के उपर, copywriting के अंदर आपको articles या कोई भी ऐसा content लिखना होता है, जो की sales को बढ़ा सके, किसी भी brand के sales को increase करने के लिए copywriters की जरूरत होती है, so copywriting internship यहाँ पर Zomato के साथ भी निकाली गई है, अगर आप Canada, Marathi, Gujarati, Bengali में लिख लेते हैं, आपके पास बहुत अच्छा मौका है, Zomato के साथ internship कर सकते हैं, कुछ जादा यहाँ पर requirement नहीं रखी गई है, तीन मंस की ही आपकी internship रहे गया, क्लिक करते ही आपकी application यहाँ पर आगे फर्दर continue होगी, so यह है copywriting से related आपकी internship application form, बाकि तीन internship Zomato के तरफ से निकल कर आ रहे हैं, जिसमें आप comfortable हैं, आप उसमें apply कर सकते हैं, अगर आपको मेरी कोई help की ज़रूरत होगी, कोई चीज ऐसी नहीं समझ आ रहे हैं, do let me know in the comment section, you know the deal आपको क्या करना है, अगर आप मेरे साथ connect करना चाहते हैं, description पर जाएंगे, आपको वहाँ पर मेरे whatsapp group और मेरे telegram channel का link भी मिल जाएगा, वहाँ पर भी आप मेरे साथ connect कर सकते हैं, आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही, I hope आपको पसंद आई है, बाकि मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई topic के साथ, तब तक के लिए thank you so much, have a good day.